Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए एक नई डिश, करेले की सब्जी, जो खाने में तो बहुत tasty होती है और साथ ही हेल्दी भी होती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। मैंने हाफ़ के जी करेले को धोकर रखा हुआ है और इसके बाद मैंने एक Kairi ली है, चार Onion लिए हैं मीडियम साइज़ के, आप चाहे तो ज़्यादा Onion भी यूज़ कर सकते हैं। और मैंने एक टेबल स्पून भुनी हुई हल्दी ली हुई है और one and half table spoon Saunf लिया हुआ है जो कि पिसा हुआ है, और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लिया हुआ है। सारे करेलों को मैंने छील कर रखा हुआ है और मैं इसे अब छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूँगी। कटे हुए पीसेस को मैंने एक पानी भरे हुए बाउल में रखा है और मैं इसमें एक टेबलस्पून नमक ऐड कर रही हूँ और इसे 20 मिनट के लिए छोड़ रही हूँ ताकि करेले का जितना भी कड़वापन है वो निकल जाए। तब तक हम बाकी चीज़ों को तैयार कर लेते हैं। मैंने Onion को लंबे स्लाइसेस में चॉप कर लिया है और Kairi को कद्दूकस कर लिया है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करें। फ्रेंड्स, 20 मिनट हो गए हैं। अब हम करेलों को पानी से निकालेंगे और साफ़ पानी से 2-3 बार अच्छे से वॉश करेंगे। फ्रेंड्स, मैंने Oil गरम करने के लिए रखा था कढ़ाई में, जो कि अब गरम हो गया है। अब मैं इसमें Onion डाल रही हूँ। गैस को मीडियम फ्लेम पर ही रखना है और Onion को लाइट ब्राउन होने तक ही भूनना है। Onion को सॉफ्ट करने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ। इसके बाद और कोई भी मसाला भी ऐड नहीं करना है। थोड़ी देर बाद हम देख रहे हैं कि हमारा Onion अच्छे से फ्राई हो गया है और ब्राउन भी हो गया है। अब मैं इसमें कटे हुए करेले के पीसेस डालूंगी और इसे अच्छे से मिक्स करूंगी। गैस को मीडियम फ्लेम पर ही रखना है और 2-3 मिनट तक ऐसे ही चलाकर भूनते रहना है। थोड़ी देर बाद मैं इसको प्लेट से ढक दूंगी और गैस को लो फ्लेम पे कर दूंगी। कुछ देर बाद प्लेट हटाकर चेक करेंगे, करेला कुछ सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें कद्दूकस की हुई Kairi डालेंगे और इसको मिक्स करते हुए चलाएंगे और इसमें बाकी बचा हुआ नमक भी ऐड कर देंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पर ही रखना है और इसको चलाते रहना है। नमक और Kairi ऐड करने के बाद इसको फिर से कुछ देर के लिए ढक देना है। कुछ देर बाद खोलकर देखेंगे तो करेला पहले से भी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें भुना हुआ हल्दी और Saunf ऐड करेंगे। मैंने दोनों को भून लिया था क्योंकि भुने हुए मसालों का टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और अच्छी सी खुशबू आती है। इसमें और कोई भी मसाला ऐड नहीं करना है। करेले की सब्ज़ी को medician के तौर पर भी यूज़ करते हैं, इसलिए इसमें ज़्यादा spices और Oil यूज़ करना ठीक नहीं है। वैसे तो करेला पक गया है, बट इसको और ज़्यादा क्रिस्पी बनाने के लिए थोड़ी देर और पकाएंगे।
थोड़ी देर बाद देखने पर हमारा करेला पक गया है काफ़ी अच्छे से और क्रिस्पी भी हो गया है। इसको आप दाल के साथ सर्व कर सकते हैं लंच या डिनर में। ये बहुत हेल्दी होता है खाने में और टेस्टी भी होता है।
इस recipe.
Recipe को आप ज़रूर ट्राई करें और हमें comment box में बताएँ कि आपको ये recipe कैसी लगी। Thank you.